नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल Garud Dharmarth पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि 14 सितंबर 2024 के दिन यहां पर भाद्रपद महीने का शनिवार परिवर्तनी एकादशी पड़ रही है। दोस्तों, ये जो शनिवार है भाद्रपद महीने में पड़ने वाला सबसे बड़ा परिवर्तनी एकादशी है, क्योंकि यह भाद्रपद महीने में पड़ रहा है, जिसका बहुत ही बड़ा और खास महत्व होता है और ऐसा दिन पूरे साल में सिर्फ एक ही बार आता है। और दोस्तों, आप सभी लोग जानते हो कि 14 सितंबर भाद्रपद महीने का शनिवार परिवर्तनीय एकादशी का यदि सबसे बड़ा कोई उपाय तो वह हल्दी का दीपक वाला उपाय है। तो दोस्तों, इस भाद्रपद माह के पहले शनिवार परिवर्तनीय एकादशी के दिन आप लोगों को इस हल्दी का दीपक वाला उपाय को जरूर करना है। बहुत सारे लोग होंगे जिन लोगों ने इस उपाय को ना किया हो, मतलब पूरा साल निकल गया और उन्होंने किसी भी दिन इस हल्दी का दीपक वाला उपाय को ना किया हो। पर दोस्तों, आपके पास एक आखिरी मौका बचा हुआ है, जो कि 14 सितंबर भाद्रपद महीने का शनिवार परिवर्तनीय एकादशी के दिन। तो इस दिन आप लोगों को इस वाले उपाय को जरूर है, भले ही आपने पूरे साल भर अभी तक इस उपाय को ना किया हो, पर यदि आपने इस भाद्रपद महीने के शनिवार परिवर्तनीय एकादशी के दिन यदि इस वाले उपाय को कर लिया तो आपको इस उपाय को करने का वह फल मिलेगा जिसकी आपने कभी कल्पना भी नहीं करी होगी। इसीलिए आप लोग इस वाले उपाय को एक बार जरूर कर लेना, ताकि आप लोगों के हाथ से यह मौका ना जा सके और आपको इस उपाय को करने का फल मिल सके। दोस्तों, यह उपाय जीजी ने अपनी अभी की ही शिव महापुराण की कथा में बताया है, जिस उपाय को आज हम आपको बहुत अच्छे से समझाने वाले हैं। इस वीडियो को देखने के पश्चात इस उपाय को समझने के लिए आपको कोई और वीडियो को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए दोस्तों, उपाय को शुरू करते हैं। देखिए, यह भाद्रपद महीने के शनिवार परिवर्तनीय एकादशी के दिन यह इतना खास होता है, इतना महत्वपूर्ण होता है। देखा है कभी-कभी बड़े-बड़े पूजा पाठ अनुष्ठान जो मनोकामना पूर्ण नहीं होते, वह भाद्रपद महीने के दिन एक छोटे से उपाय करने से ही आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाती है। और बहुत सारे लोगों ने इस उपाय को किया भी है और उनको इस उपाय को करने का फल भी जरूर मिला है। यदि आप लोग भी इस उपाय को करना चाहते हैं तो आप इस उपाय को पहले अच्छे से समझ लेना, सुन लेना, उसके पश्चात करना, आपको इस उपाय का फल जरूर मिलेगा। और इस उपाय को कर लेने से आपके घर में चाहे किसी भी प्रकार की समस्या क्यों ना चल रही हो, आपको उसका कारण भी नहीं पता है कि भाई ये समस्या किस कारण से चल रही है, उसका कुछ भी कारण हो सकता है, जैसे कि दोष हो सकता है या किसी भी तरह का मंगल दोष भी हो सकता है। तो इस दिन आप लोगों को हल्दी का दीपक वाला उपाय कर लेना है। यह एक ऐसा उपाय है जिस उपाय को यदि किसी खास दिन पर किया जाए तो भाई उस खास दिन का जो है वह तो हमें मिलता ही मिलता है, पर हमने उस दिन पर इस उपाय को किया है तो हमें उससे भी बड़ा फल मिलता है और फल बहुत जल्दी मिलता है, क्योंकि आप इस उपाय को बहुत ही बड़े और खास दिन पर कर रहे हो। चलिए अब उपाय के बारे में बात करते हैं, लेकिन उससे पहले आप लोगों को यह जानना आवश्यक है कि आखिर यह उपाय किस समय करना है, किसको करना है और कैसे करना है। तो चलिए हम आगे आपको वीडियो में एक एक करके बता देते हैं। लेकिन उससे पहले यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ओम नमः शिवाय जरूर टाइप कर देना। तो दोस्तों, इस हल्दी का वाला उपाय को हमें इस शनिवार परिवर्तनी एकादशी के दिन कैसे करना है, किसको करना है, किस समय करना है और कहां पर करना है, ये सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। और जो ये वीडियो देखेगा भाई, उसको हल्दी का दीपक वाला उपाय जरूर करना चाहिए, क्योंकि इस दिन हल्दी का दीपक का भी बहुत ही बड़ा और खास महत्व होता है। और जब बात आ जाए हल्दी का दीपक वाला उपाय की, तो ये सोने पे सुहागा वाली बात हो जाती है और ये बहुत ही बड़ा उपाय हो जाता है इस भाद्रपद शनिवार परिवर्तनीय एकादशी का। तो अब दोस्तों, इस हल्दी का दीपक वाला उपाय को आखिर करना किसको है, सबसे पहले हम लोग वो बात जान लेते हैं। तो देखो, घर की जो बड़ी माताएं बहनें होती हैं, उन माताओं बहनों में से कोई भी एक बड़ी माता बहन इस वाले उपाय को कर सकती है। और दोस्तों, यदि आप चाहें तो अपने घर में से सभी सदस्यों को भी इस उपाय को करवा सकते हैं। यदि किसी व्यक्ति खुद की कोई मनोकामना है, खुद की कोई दुख और परेशानी है जो कि वह अपने लिए ही करना चाहता है, इस वाले उपाय को तो वह खुद अपने लिए भी कर सकता है। बाकी यदि कोई घर में से ऐसा है जो कि अपने पूरे घर परिवार की सुख और शांति के लिए यह वाला उपाय करना चाहता है, तो भाई वह भी कर सकता है, उसमें भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कहने का मतलब यह है कि इस उपाय को हर एक सदस्य भी कर सकता है और पूरे घर परिवार के सदस्य के लिए घर माताओं बहनों में से कोई एक माता बहन भी कर सकती है। माताएं बहनें यदि घर में उपस्थित ना हो या वह यह वाला उपाय ना कर पा रही हो, तो फिर घर का कोई सदस्य भी इस हल्दी का दीपक वाला उपाय को कर सकता है, चाहे फिर वह पुरुष ही क्यों ना हो, उसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। हल्दी का दीपक वाला उपाय को आखिर इस उपाय को हमें किस समय करना है, सुबह के समय करना है कि शाम के समय करना है? तो देखो, वाले उपाय को आप लोग सुबह के समय भी कर सकते हो और शाम के समय प्रदोष काल में भी कर सकते हो। अब यदि आप पूछो कि भाई सब सबसे उत्तम समय कौन सा रहेगा इस हल्दी का दीपक वाला उपाय को करने का, तो हम आपसे बस यही कहेंगे कि इस उपाय को आप सुबह के समय करेंगे तो ज्यादा बेहतर होगा। बाकी यदि प्रदोष काल शाम के समय भी करेंगे तो भी अच्छा होगा, उसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अब दोस्तों, जो अगली सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण बात आती है वह यह आती है कि सुबह यदि हम उपाय को करेंगे तो हमें कितने बजे से लेकर बजे तक के बीच में करना है, और शाम के समय प्रदोष काल में करेंगे तो हमें कितने बजे से लेकर कितने बजे के बीच में करना है। तो देखो, सुबह जितनी जल्दी हो सके आप उपाय को करने की कोशिश करना। बाकी यदि किसी कारणवश लेट भी हो जाओ, थोड़ी देर भी हो जाए तो 10 या 12 बजे तक भी आप उपाय कर लेना, पर 12 बजे से ज्यादा देरी ना हो, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना। उसके पश्चात में दोस्तों, यदि शाम के समय प्रदोष काल की बात करें, प्रदोष काल का जो समय है होता है वह शाम के 6 बजे से शुरू हो जाता है। मतलब शाम के 6 बजे से लेकर 7 बजे के बीच का जो समय होता है, ये समय प्रदोष काल का समय होता है। पर अभी जो मौसम चल रहा है, इस मौसम में जो है शाम बहुत देरी से होती है, तो आप इस उपाय को 7 या 8 बजे शाम को कर सकते हैं। 8 बजे के बीच में भी कर सकते हो, मतलब शाम के 6 बजे से रात 8 बजे के बीच में आप कभी भी इस वाले उपाय को कर सकते हो, उसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो देखिए भी एकादशी होती है, यह श्री हरि विष्णु को ही समर्पित होती है। अब परिवर्तनीय एकादशी इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि यह चतुर्मास में आती है और इस दिन श्री हरि विष्णु करवट बदलते हैं, करवट लेते हैं, वे योग निद्रा में होते हैं और इसीलिए परिवर्तनीय एकादशी जो होती है, इस दिन का महत्व बहुत ज्यादा होता है। और यदि मनोकामना पूरी नहीं हो रही है तो ऐसा समझ लीजिए कि बड़ी से बड़ी मनोकामना भी आपकी पूरी होती है और धन सुख समृद्धि तो घर में बढ़ती ही चली जाती है, क्योंकि यहां पर आपका भाग्य चमक जाता है। तो बात कर लेते हैं कि कौन सी चीज है जो दीपक में आपको डालनी है, कौन सा उपाय है, कैसे करना है, कौन-कौन सी चीजें लेनी है और उपाय को किस समय करना है। तो देखिए, आपको बता दें कि जो उपाय आप करेंगे यह उपाय शाम के समय का है। दीपक के जितने भी उपाय होते हैं ज्यादातर शाम के ही होते हैं। अब तुलसी मैया, जो कि श्री हरि विष्णु को सबसे प्रिय है, तो तुलसी मैया के पास ही ये दीपक आपको लगाना है। बहुत सारे लोग हैं जो कहेंगे कि घर में तुलसी का पौधा ही नहीं है, तब क्या करें, तो उसके लिए भी उपाय आपको बताएंगे। यदि तुलसी का पौधा नहीं है तो यह दीपक आप अपने घर में कहां लगा सकते हैं, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं कि कौन-कौन सी चीजें आपको लेनी है। सबसे पहले आपको लेना है यहां पर आटा, गेहूं का आटा लेना है, उसे कर आपको दीपक तैयार करना है। इसी गेहूं के आटे में जब आप इसको मारेंगे, ठीक है ना, दीपक बनाएंगे आटे का, उसमें चुटकी भर पीसी हुई हल्दी आपको डाल लेनी है। अब आप देखेंगे कि आटा जो है ये पीला हो जाएगा और इसी आटे से आपको दीपक बनाना है, ठीक है ना। हल्दी श्री हरि विष्णु से जुड़ी है, हल्दी आपके घर में धन को बढ़ाने का काम करती है, सौभाग्य को बढ़ाती है और सारी शुभ चीजें आपके जीवन में लेकर आती हैं। तो चुटकी भर पीसी हल्दी डालें और आटे का दीपक तैयार कर लेंगे। अब आपको क्या करना है, इस दीपक के अंदर शुद्ध देसी घी भरना है और रुई की गोल बाती लगानी है। आटे का दीपक जब भी आप बनाते हैं या आटे का दीपक जब भी आप लगाते हैं अपने घर में या कहीं पर भी, मां अन्नपूर्णा भी प्रसन्न होती है, मां लक्ष्मी भी प्रसन्न होती है। इसीलिए आटे के दी का बहुत महत्व है। अब यह दीपक तैयार हो गया है। अब शाम के समय में आपको अपने घर तुलसी जी के पौधे के पास यह दीपक लगाना है। लेकिन दीपक लगाने का भी एक तरीका है। कैसे लगाएंगे? सीधे सीधे जमीन पर दीपक आपको नहीं रखना है। कोई प्लेट आप ले लें, छोटी सी, उसके अंदर दीपक रख लें, वरना फूल की पंखुड़ियां आप ले लें और उसके ऊपर दीपक रखें। इस दिन चावल भूल कर भी नहीं लेना है, क्योंकि एकादशी पर चावल का कोई भी उपाय नहीं किया जाता है। ना चावल को खाया जाता है, ना चावल की कोई चीज बनाई जाती है। ठीक है ना? चावल नहीं लेने, बस यह चीज पूरी तरह से ध्यान रखनी है। अब प्लेट में दीपक रख के आपको तुलसी जी के पौधे के पास लगाना है। तुलसी मैया से कहना है कि हे तुलसी मैया, मेरे जीवन के दुखों को दूर करना, मेरे जीवन में धन, सुख, समृद्धि देना, मेरे घर में मां लक्ष्मी का वास हो, आपकी कृपा मुझे मिले, श्री हरि विष्णु की कृपा मिले। अपने सारे दुख तुलसी मैया से कह देना, जो भी मनोकामना हो वो तुलसी मैया कह देना। श्री हरि विष्णु के लिए यह दीपक मैंने लगाया है और आपकी कृपा होगी तो मेरे जीवन का उद्धार होगा, मेरे जीवन के सारे दुख दूर हो जाएंगे। तो यह दीपक जो आपने तैयार करा था, यह श्री हरि विष्णु के लिए आपने तुलसी मैया के पास लगाया है, तुलसी के पौधे के पास। जब भी आप श्री हरि विष्णु के नाम से तुलसी के पौधे के पास दीपक लगाते हैं, तुरंत के तुरंत तुलसी मैया प्रसन्न हो जाती हैं, जो कि मां का ही स्वरूप होती है। अब जो भी आप तुलसी मैया से कहते हैं वो श्री हरि विष्णु से कह देती है और तुरंत के तुरंत श्री हरि विष्णु आपकी मनोकामना को भी पूरा करते हैं और आपके जीवन में धन, सुख, समृद्धि सब कुछ आपको देते हैं। क्योंकि जब भी आप तुलसी मैया को प्रसन्न करेंगे, श्री हरि विष्णु प्रसन्न हो जाएंगे और जैसे ही आप श्री हरि विष्णु के लिए उपाय करेंगे, उनके लिए दीपक लगाएंगे, तो मां तुलसी आपसे हो जाएंगी। तो कोशिश करें कि इस बार एकादशी पर, परिवर्तनीय एकादशी पर यह उपाय आप जरूर से करें। अब बात कर लेते हैं, यदि तुलसी का पौधा घर में नहीं है तब यह उपाय आप कैसे करेंगे। तो आपके घर के आसपास यदि तुलसी का पौधा हो, मंदिर में वहां जाकर भी यह उपाय आप कर सकते हैं। यदि आप वहां नहीं जा पा रहे हैं, घर के आसपास मंदिर नहीं है, मंदिर दूर है तो क्या करेंगे? तब यह दीपक आप अपने घर में ही ईशान कोण में, उत्तर और पूर्व के बीच की जो दिशा होती है, ईशान कोण, वहां पर यह दीपक आप श्री हरि विष्णु के लिए लगाएंगे तो घर का जो ईशान कोण होता है ये बहुत ही उत्तम होता है, बहुत ही खास होता है धन में वृद्धि करने के लिए, क्योंकि इस दिशा में देवी देवताओं का वास होता है। तो जरूर से इसे यह दीपक आप अपने घर की शान कोण में लगाए। यदि तुलसी का पौधा है तब तो बहुत ही उत्तम है। साथ ही साथ आपको मुख्य दरवाजे पर दीपक जरूर लगाने हैं। मुख्य दरवाजे पर ऐसा ना करें आप कि दीपक ना लगाएं, क्योंकि मुख्य द्वार से ही सबसे पहले महालक्ष्मी आपके घर में प्रवेश करती है। तो ये पहला उपाय है। अब जल्दी से बात कर लेते हैं दूसरे उपाय की। कौन सा है वो दूसरा उपाय जो आपको परिवर्तनीय एकादशी पर करना है? ये उपाय उन लोगों के लिए है जिनके जीवन में फिजूल खर्ची बहुत है। अभी पैसा हाथ में और थोड़ी देर से ही पैसा हाथ से चला गया है ना, थोड़ी देर में पैसा हाथ से गायब, पॉकेट से गायब, पर्स से गायब, तिजोरी में पैसा नहीं रुकता है, फिजूल खर्ची बढ़ती चली जा रही है, खर्चे पर खर्चे होते जाते जा रहे हैं और आपके धन में वृद्धि ही नहीं हो रही है, पैसा बढ़ ही नहीं रहा है। कोई भी काम करना चाहते हैं, बड़ा नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि पैसा ही हाथ में नहीं है। तो आपको करना क्या है, आपको यहां पर एक सिक्का लेना है, ठीक है ना? रब का सिक्का ले सकते हैं, पा का सिक्का ले सकते हैं और उस सिक्के को आपको अच्छे से साफ कर लेना है। अब आपको क्या करना है, इस सिक्के के ऊपर आपको हल्दी लगानी है। हल्दी लगाएंगे और यह सिक्का अपने घर के मंदिर में श्री हरि विष्णु के सामने रख देंगे। हल्दी लगाकर और श्री हरि विष्णु से कह देंगे कि अब मेरे जीवन से फिजूल खर्ची को आप दूर कर देना और हमेशा मेरे धन में वृद्धि हो, ऐसी कृपा मुझ पर कर देना। साथ ही साथ का यह मंत्र आपको बोलना है, ओम महालक्ष्मी नमः, ओम महालक्ष्मी नमः। तो यहां पर आपने श्री हरि विष्णु का ध्यान कर लिया, महालक्ष्मी का ध्यान कर लिया और एक रब का सिक्का घर के मंदिर में रख दिया। एक दीपक जलाकर श्री हरि विष्णु का पूजन कर लेंगे। अब अगले दिन आपको क्या करना है कि उस सिक्के को उठाना है और अपने पर्स में रख लेना है। पीले रंग के कपड़े में बांधकर, पीला रंग श्री हरि विष्णु का सबसे प्रिय रंग होता है और पीले की हल्दी ही आपने उस सिक्के पर लगाई है, तो पैसा ऐसे बढ़ेगा ना कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। हर तरफ से, हर जगह से पैसा ही पैसा आपके पास आएगा। आपकी जो तिजोरी है ये धन से भर जाएगी आप, क्योंकि आपके पास पैसा आएगा। और जब आपके पास आएगा तो तिजोरी तो भरेगी ना धन से, क्योंकि आपके पॉकेट में पैसा आएगा। वह पैसा फिजूल खर्ची में नहीं जाएगा, वो जाएगा आपकी तिजोरी में। तो जिन लोगों के पर्स में ही पैसा नहीं रुकता, तिजोरी में आने से पहले ही खर्च हो जाता है, उनके धन में वृद्धि नहीं होती। इस उपाय को करें और फिर देखें कि कैसे श्री हरि विष्णु आपकी फिजूल खर्ची बिल्कुल जीवन से दूर कर दें और धन में वृद्धि भी कर देंगे। मतलब पैसा आपका बढ़ेगा, बढ़ता चला जाएगा।
जैसे जैसे समय बढ़ेगा वैसे वैसे आपका पैसा बढ़ेगा। बहुत ही चमत्कारी उपाय है। यदि अभी तक नहीं किया है तो एक बार पूरी सच्ची श्रद्धा से ये उपाय करके देख लें और खुद इसका चमत्कार देख लें। दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि 14 सितंबर 2024 के दिन भाद्रपद महीने का शनिवार परिवर्तनीय एकादशी पड़ रही है। दोस्तों, यह जो शनिवार है भाद्रपद महीने में पड़ने वाला सबसे बड़ा परिवर्तनीय एकादशी है, क्योंकि यह भाद्रपद महीने में पड़ रहा है, जिसका बहुत ही बड़ा और खास महत्व होता है और ऐसा दिन पूरे साल में सिर्फ एक ही बार आता है। और दोस्तों, आप सभी लोग जानते हो कि 14 सितंबर भाद्रपद महीने का शनिवार परिवर्तनीय एकादशी का यदि सबसे बड़ा कोई उपाय है तो वह 11 काले तिल वाला उपाय है। तो दोस्तों, इस भाद्रपद माह के पहले शनिवार परिवर्तनी एकादशी के दिन आप लोगों को इस 11 काले तिल वाला उपाय को जरूर करना है। बहुत सारे लोग होंगे जिन लोगों ने इस उपाय को ना किया हो, मतलब पूरा साल निकल गया और उन्होंने किसी भी दिन इस 11 काले तिल वाला उपाय को ना किया हो। पर दोस्तों, आपके एक आखिरी मौका बचा हुआ है, जो कि 14 सितंबर भाद्रपद महीने का शनिवार परिवर्तनीय एकादशी के दिन, तो इस दिन आप लोगों को इस वाले उपाय को जरूर कर लेना है। भले ही आपने पूरे साल भर अभी तक इस उपाय को ना किया हो, पर यदि आपने इस भाद्रपद महीने के शनिवार परिवर्तनीय एकादशी के दिन यदि इस वाले उपाय को कर लिया तो आपको इस उपाय को करने का वह फल मिलेगा जिसकी आपने कभी कल्पना भी नहीं करी होगी। इसीलिए आप लोग इस वाले उपाय को एक बार जरूर कर लेना, ताकि आप लोगों के हाथ से यह मौका ना जा सके और आपको इस उपाय को करने का फल मिल सके। दोस्तों, यह उपाय पंडित जी ने अपनी अभी की ही शिवा महापुराण की कथा में बताया है, जिस उपाय को आज हम आपको बहुत अच्छे से समझाने वाले हैं। इस वीडियो को देखने के पश्चात इस उपाय को समझने के लिए आपको कोई और वीडियो को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए दोस्तों को शुरू करते हैं। देखिए, ये भाद्रपद महीने के शनिवार परिवर्तनीय एकादशी के दिन यह इतना खास होता है, इतना महत्वपूर्ण होता है। देखा है कभी-कभी बड़े-बड़े पूजा पाठ अनुष्ठान से जो मनोकामना पूर्ण नहीं होते, वह भाद्रपद महीने के दिन एक छोटे से उपाय करने से ही आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाती है। और बहुत सारे लोगों ने इस उपाय को किया भी है और उनको इस उपाय को करने का फल भी जरूर मिला है। यदि आप लोग इस उपाय को करना चाहते हैं तो आप इस उपाय को पहले अच्छे से समझ लेना, सुन लेना, उसके पश्चात करना, आपको इस उपाय का फल जरूर मिलेगा।
और इस उपाय को कर लेने से आपके घर में चाहे किसी भी प्रकार की दुहक और समस्या क्यों ना चल रही हो, आपको उसका कारण भी नहीं पता है कि भाई यह समस्या किस कारण से चल रही है, उसका कुछ भी कारण हो सकता है, जैसे कि दोष हो सकता है या किसी भी तरह का मंगल दोष भी हो सकता है। तो इस दिन आप लोगों को 11 काले तिल वाला उपाय कर लेना है। यह एक ऐसा उपाय है जिस उपाय को यदि किसी खास दिन पर किया जाए तो भाई उस दिन का जो है वह तो हमें मिलता ही मिलता है, पर हमने उस दिन पर इस उपाय को किया है तो हमें उससे भी बड़ा फल मिलता है और फल बहुत जल्दी मिलता है, क्योंकि आप इस उपाय को बहुत ही बड़े और खास दिन पर कर रहे हो। तो चलिए अब उपाय के बारे में बात करते हैं, लेकिन उससे पहले आप लोगों को यह जानना आवश्यक है कि आखिर यह उपाय किस समय करना है, किसको करना है और कैसे करना है। तो चलिए हम आगे आपको वीडियो में एक एक करके बता देते हैं। लेकिन उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ओम नमः शिवाय जरूर टाइप कर देना। तो दोस्तों, इस 11 काले तिल वाला उपाय को हमें इस शनिवार परिवर्तनी एकादशी के दिन कैसे करना है, किसको करना है, किस समय करना है और कहां पर करना है, ये सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। और जो ये वीडियो देखेगा भाई, उसको 11 काले वाला उपाय जरूर करना चाहिए, क्योंकि इस दिन एक काले तिल का भी बहुत ही बड़ा और खास महत्व होता है। और जब बात आ जाए 11 काले तिल वाला उपाय की, तो यह सोने पे सुहागा वाली बात हो जाती है और यह एक बहुत ही बड़ा उपाय हो जाता है इस भाद्रपद शनिवार परिवर्तनीय एकादशी का। तो अब दोस्तों, इस 11 काले तिल वाला उपाय को आखिर करना किसको है, सबसे पहले हम लोग वह बात जान लेते हैं। तो देखो, घर की जो बड़ी माताएं बहनें हैं, उन माताओं बहनों में से कोई भी एक बड़ी माता बहन इस वाले उपाय को कर सकती है। और दोस्तों, यदि आप चाहें तो अपने घर में से सभी सदस्यों को भी इस उपाय को करवा सकते हैं। यदि किसी व्यक्ति की खुद की कोई मनोकामना है, खुद की कोई दुख और परेशानी है जो कि वह अपने लिए ही करना चाहता है इस वाले उपाय को, तो वह खुद अपने लिए भी कर सकता है। बाकी यदि कोई घर में से ऐसा है जो कि अपने पूरे घर परिवार की सुख और शांत के लिए यह वाला उपाय करना चाहता है।